So hello and welcome you all, I am Rohit from Mahajan Trader. So आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं NHPC की। तो वीडियो को आगे कंटिन्यू करूँ उससे पहले अगर अभी तक आपने मेरे चैनल the Mahajan trader को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर देना। साथ ही आप हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हो जिसकी लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। वहाँ पर आपको निफ्टी और बैंक निफ्टी की काफ़ी कुछ अपडेट्स मिलने वाली है, तो प्लीज़ जाकर एक बार चेकआउट जरूर करना। तो वीडियो को करते हैं कंटिन्यू। तो NHPC की अगर हम बात करें तो स्टॉक में लास्ट ट्रेडिंग सीजन काफ़ी अच्छे रिटर्न हमें देखने को मिले थे। मैं बात कर रहा हूँ मॉर्निंग की। तो मॉर्निंग में अगर आप देखोगे तो स्टॉक नौ बज के पंद्रह मिनट से लेके अगर बात कर ले नौ बजकर बीस मिनट तक की, तो यहाँ पर अगर आप देखोगे तो सिर्फ और सिर्फ पाँच मिनट के अंदर अंदर ही स्टॉक दो रुपये बीस पैसे के अराउंड बढ़ गया था। बट उसके बाद शेयर में गिरावट आनी स्टार्ट हुई और स्टॉक अगेन यहाँ पर दो रुपये पैंसठ पैसे के अराउंड गिर गया। फिर उसके बाद नौ बीस से लेके अगर नौ बीस से अगर बात कर ले हम, नौ बजकर बीस मिनट से लेके अगर बात की जाए दो बजे तक की, तो पिचासी पैसे के अराउंड तक की तेज़ी रही। बट उसके बाद अगेन शेयर में गिरावट आनी स्टार्ट हो गई। तो ओवरऑल NHPC की अगर बात कर लें तो proper upside down momentum share में हमें देखने को मिले हैं। एक प्रॉपर अपसाइड डाउन मोमेंटम के साथ साथ स्टॉक यहाँ पर इसने क्लोजिंग दी है। बट अभी अगर देखें कल का दिन इसके लिए एक तगड़ा दिन हो सकता है, क्योंकि यहाँ पर अगर देखें कल इसमें एक बड़ी बढ़त देखने को मिल सकती है और आने वाले दो दिन इसके लिए काफ़ी हद तक स्पेशल हो सकते हैं। क्योंकि NHPC में अगर आप देखोगे तो एक बड़ी अनाउंसमेंट हो रही है प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी की ओर से, कुछ बड़े डिसीजंस यहाँ पर लिए गए हैं, तो वो चीज़ भी हमें आगे आपको बताने वाला हूँ। बट वही अगर आप देखोगे तो NHPC में पिछले पाँच दिनों में गिरावट भी रही है और बढ़त भी रही है। बट ख़ास बात यह है कि गिरावट के बाद ये अच्छी रिकवरी अब बता रहा है। ऑलमोस्ट लगभग तेरह से बारह रुपये के अराउंड तक की रिकवरी अब बता चुका है। एक महीने में अभी भी तेज़ी नज़र आ रही है। न्यूज़ की बात करते हैं तो यहाँ पर ऐसी क्या न्यूज़ है जिसकी वजह से NHPC में एक बड़ा मोमेंटम हमें देखने को मिल सकता है। Prime Minister Shri Narendra Modi lays foundation stone of NHPC's 300 megawatt Karnisar Bhattian Karnisar Bhattian Bikaner solar power plant with investment over 1732 crore. तो यहाँ पर अगर आप देखोगे तो जो प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी हैं उनकी ओर से अनाउंस किया गया कि NHPC की ओर से यहाँ पर 300 मेगावाट के करनीसार भट्टियान PROJECTS के ऊपर काम होगा, जिसमें लगभग 1732 करोड़ का इन्वेस्टमेंट होगा।
प्लांट टू प्रोड्यूस लगभग अगर देखोगे ये प्लांट कितना, आ, कितनी एनर्जी प्रोड्यूस कर सकता है, कितना पावर ये प्रोड्यूस कर सकता है, तो यहाँ पर एनुअली अगर बात की जाए तो 750 million units of green power ये एनुअली यहाँ पर, अ, प्रोड्यूस करेगा, तो एक बड़ी न्यूज़ है। और वही अगर देखें 1800 million metric ton of carbon dioxide emission over its life time, तो यहाँ पर ये भी एक बड़ी चीज़ हमें देखने को मिलती है। In a major thrust toward achieving government of India's ambitious renewable energy capacity addition target, uh, and the goal of net zero by 2070। जिस तरीके से यहाँ पर इंडियन गवर्नमेंट ने यहाँ पे एक बड़ा डिसीजन लिया है, इन्होंने एक बड़ा यहाँ पर अगर देखें एक बड़ा गोल रखा है 2070 तक नेट ज़ीरो का, तो इस चीज़ के ऊपर भी आपको फोकस करना है। और वही अगर देखे जाए तो ते जो तीन, अ, तीन सौ मेगावाट सोलर पावर प्लांट जो रहेगा कानेसर भट्टियान में, इससे इन्हें काफ़ी बड़ा बेनिफिट मिलने वाला है। तो एक बड़ी चीज़ हमें देखने को मिल रही है। और ये यहाँ अगर देखें C P S U scheme में कि यहाँ पर सेकेंड फेज़ और थर्ड फेज़ के अराउंड अराउंड लगभग 1732 करोड़ का इसमें अनाउंस यहाँ पर इन्वेस्टमेंट होने वाला है। तो ये बड़ी चीज़ सामने आ रही है। तो यहाँ पर अगर देखें ओवरऑल जो ये न्यूज़ है इसका सीधा सीधा इम्पैक्ट NHPC के ऊपर पड़ सकता है। NHPC में आने वाले टाइम में, अ, जो ग्रोथ हमें देखने को मिल रही थी, तो इस ग्रोथ में अगर आप देखोगे तो 19 जनवरी से लेके अगर बात कर लें 7 फरवरी तक की, तो स्टॉक में काफ़ी बड़े रिटर्न रहे, उनतीस रुपये तक बढ़ा, बट उसके बाद स्टॉक में गिरावट आई। तो इस बेनि-, इसका यहाँ पर काफ़ी लोगों ने बेनिफिट उठाया। निचले लेवल पे काफ़ी लोगों ने इसमें अपना पैसा इन्वेस्ट किया है और उसके बाद इसमें 12 फरवरी के बाद तो और अच्छी रिकवरी आई, लगभग ग्यारह रुपये नब्बे पैसे के अराउंड अराउंड शेयर बढ़ गया। छः महीने के रिटर्न आप देखो यहाँ पर बयालीस रुपये तक की बढ़त है। बट यहाँ पर अगर देखें तो स्टॉक में अगर बढ़त आती है तो करेक्शन ज़रूरी है, करेक्शन आता ही आता है। तो यहाँ पर कुछ और यहाँ पर वॉल्यूम की बात करें तो लास्ट टू ट्रेडिंग सीजन से वॉल्यूम अगर आप देखोगे तो काफ़ी तगड़ा रहा है। यहाँ पर बात कर ले लास्ट ट्रेडिंग सीजन के एक दिन पहले 31 करोड़ के अराउंड तक का ट्रेड वैल्यू स्टॉक में हमें देखने को मिला। और वही बात करें लास्ट ट्रेडिंग सीजन की ही तो 15 करोड़ का ट्रेड वैल्यू रहा। तो ओवरऑल यहाँ पर अगर देखोगे जिस तरीके से शेयर में बाइंग हो रही है वो हाई वॉल्यूम के साथ हो रही है, हाई वॉल्यूम के साथ स्टॉक को यहाँ पर बाय किया जा रहा है। कम्युनिटी सेंटिमेंट्स के आंकड़ों की अगर बात करी जाए तो कम्युनिटी सेंटिमेंट्स के आंकड़ों में आप देख सकते हो 100% लोग हैं जो स्टॉक में बाय करने के लिए कहते हैं। 100% लोगों की ओर से स्टॉक में बाय करने के लिए कहा जा रहा है, तो इस पॉइंट के ऊपर भी ध्यान रखो। और दो जो आने वाले दो दिन रहेंगे वो काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेंगे, क्योंकि 22 फरवरी 2024 जो है इसमें इंटरिम डिविडेंड कंपनी देने वाली है। 22 फरवरी 2024 इसके लिए काफ़ी बड़ा डे है। कंपनी की ओर से एक इंटरिम डिविडेंड का अनाउंसमेंट यहाँ पर किया जा रहा है। और वही अगर बात कर लें तो 22 तारीख से पहले यानी आने वाले दो से तीन दिन इसके लिए इंपॉर्टेंट रहेंगे। तो आने वाले 22 तारीख से पहले अगर खरीदोगे, 22 तारीख से पहले अगर खरीदोगे तो एक रुपये चालीस पैसे का जो डिविडेंड है वो आपके अकाउंट में यहाँ पर आने वाला है।
तो बिल्कुल कंपनी ने इंटरिम DIVIDEND भी अनाउंस किया है और बिल्कुल आने वाले कुछ दिन इसके लिए इंपॉर्टेंट रहेंगे, क्योंकि काफ़ी लोग जो है इसमें DIVIDEND के हिसाब से ही खरीदते हैं। काफ़ी लोगों को DIVIDEND चाहिए होता है और इसीलिए इन पर्टिकुलर शेयर्स में इन्वेस्टमेंट करते हैं। NHPC के लेवल्स को हम पहले फाइव मिनट के टाइम फ्रेम पर देखेंगे तो काफ़ी अच्छे सपोर्ट यहाँ पर ले रहा है शेयर। डाउन साइड की ओर से काफ़ी अच्छा सपोर्ट हमें देखने को मिलता है। यहाँ पर अगर आप देखोगे तो एक सपोर्ट लिया, फिर ऊपर की ओर स्टॉक गया, फिर यहाँ से गिरावट रही, फिर अगेन डाउन साइड की ओर आया, इस पर्टिकुलर रेंज पे अगेन सपोर्ट लिया, फिर ऊपर गया, फिर अगेन सपोर्ट लिया। तो यहाँ पर भी अगर आप देखोगे इस एसेंडल डिसेंडल टाइप ट्रायंगल बनाया इसने, और इस डिसेंडल टाइप ट्रायंगल का ब्रेकआउट मिलने के बाद शेयर में और अच्छी तेज़ी आई। फिर उसके बाद अगर आप देखोगे स्टॉक में अगेन यहाँ से गिरावट रही, फिर अगेन शेयर यहाँ से गिरा। तो मल्टीपल टाइम्स अगर देखोगे इन पर्टिकुलर लेवल से ये शेयर गिरा है। तो डाउन साइड की ओर से अगर आप देखोगे तो काफ़ी हद तक एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है इसके पास, काफ़ी स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है और इसी सपोर्ट के हिसाब से ये शेयर आगे बढ़ रहा है। और आगे अगर ब्रेकआउट मिलता है तो स्टॉक में अच्छी तेज़ी और आएगी, और यहाँ से ब्रेकआउट मिलता है तो स्टॉक में और बड़े मोमेंटम आ सकता है। तो ओवरऑल आने वाले टाइम में स्टॉक अगर देखा जाए तो नाइन्टी सिक्स रुपीज़ के अराउंड तक के तगड़े रिटर्न यहाँ पर ये दे सकता है। तो इस पॉइंट के ऊपर भी आपको ध्यान रखना है, नाइन्टी सिक्स रुपीज़ के अराउंड तक की अच्छी रैली स्टॉक में हमें देखने को मिल सकती है। और बड़े लेवल पे तो और अच्छे रिटर्न आप एक्सपेक्ट कर सकते हो, क्योंकि यहाँ पर बड़ा टारगेट NHPC में हमें देखने को मिला है, क्योंकि इसने इस लेवल से रिजेक्शन लिया, फिर अगेन इसने इस लेवल से रिजेक्शन लिया, यहाँ पर तो कंसोलिडेट किया था, तो हमने कहा भी था कि ब्रेकडाउन आता है तो गिरावट आएगी आएगी, यहाँ से रेजिस्टेंस लिया, फिर स्टॉक में काफ़ी बड़ा स्पाइक देखने को मिला, काफ़ी बड़ा फॉल देखने को मिला, फिर यहाँ से एक सिमेट्रिकल टाइप पैटर्न बनता है, इस सिमेट्रिकल टाइप पैटर्न का भी हमें यहाँ से ब्रेकआउट मिला। तो ब्रेकआउट के साथ साथ मैंने एक चीज़ कही थी कि स्टॉक में ब्रेकआउट तो मिल गया, बट यहाँ पर भी हमें ब्रेकआउट मिलना चाहिए। तो अगेन दूसरे दिन जो है पंद्रह तारीख के अराउंड अराउंड यहाँ से गिरा, यहाँ पर भी ब्रेकआउट मिला और अब ये साइडवे सस्टेन कर रहा है। तो अगेन यहाँ से हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि अच्छे रिटर्न मिला और नया हाई स्टॉक क्रिएट करें। तो एक चीज़ आपको ये ध्यान रखनी है कि जो 2024 के इलेक्शंस हैं उसके पहले पहले जो भी पीएसयू स्टॉक्स हैं तो इन पीएसयू स्टॉक्स में बढ़त आएगी ही आएगी, क्योंकि यहाँ पर कई बड़े घोषणाएं यहाँ पर की जा रही है, रेन्यूएबल एनर्जी से रिलेटेड कई बड़ी न्यूज़ यहाँ पर आ रही है, तो इन चीज़ों के ऊपर आप पॉजिटिव रह सकते हो। तो लेवल्स भी अच्छे हैं, देखेंगे आगे क्या होता है। तो ओवरऑल NHPC की अगर बात करें तो DIVIDEND भी कंपनी दे रही है और DIVIDEND यहाँ पर पहले से ही हमें पता था कि DIVIDEND मिलेगा फरवरी में, जो चीज़ें हमने पहले भी डिस्कस की थी। तो ओवरऑल काफ़ी कुछ बातें कर ली, तो I hope आपको ये वीडियो हेल्पफुल और अच्छा लगा होगा। वीडियो अगर अच्छा लगा हो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना, और कोई भी स्टॉक में अगर आप इन्वेस्टमेंट कर रहे हो तो इन शेयर्स का एक बार एनालिसिस भी करना। बिना एनालिसिस किए इन शेयर्स में आपको इन्वेस्टमेंट नहीं करना है। साथ ही टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन कर सकते हो, जिसकी लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। वहाँ पर आपको निफ्टी और बैंक निफ्टी की काफ़ी कुछ अपडेट्स मिलने वाली हैं, तो प्लीज़ जाकर एक बार चेकआउट कर लेना। तो वीडियो करते हैं ख़त्म। Thank you.